इतना चुबने लगा हूँ सबको, छुड़ा तो नहीं हूँ, जानी जितना बताते हूँ मिरे बारे में अतना बुरा तो नहीं हूँ सू अगर आपने अभी तक मर्चन को सस्क्राइब नहीं किया ना तो सस्क्राइब कर लेना और घंटी वाले बटन को भी दबा लेना नमस्कार दोस्तों मैं हुरून कुमार और आप देख रहे हैं अरून राइफ आज कुछ ऐसी बाते करते हैं जो दिल को छुजाती है कि जितना सता सके उतना सता ले ऐए जिन्दगी हमें यहां कौन सा दोबारा आना है जिम्मदारियों में आते ही सारे सौक खत्म हो जाते है लोग करते हैं माफ कर देना चाहिए लेकिन इनसान की गल्तियां माफ की जाती है चाला किया नहीं ना मेरा एक होगा, ना तेरा लाख होगा ना तारीफ तेरी होगी, ना मजाक मेरा होगा गुरूर ना कर इस साही सरीर का क्योंकि तेरा भी खाक होगा, मेरा भी खाक होगा अजीब करिस्मा गुद्रत का जिन्दादी पानी में डूब जाता है और मरने के बाद तैर कर दिखाता है कभी ये सोचकर किसी का हाथ मत छोड़ना कि उसके पास आपको देने के लिए कुछ नहीं है बलकि ये सोचकर उसका हाथ पकड़े रहना कि आपके अलावा उसके पास खोने के लिए कुछ नहीं है हीरा ढूटना है तो अंधेरे में ढूड़िये धोप में तो कांश के टुकड़े में चमकते हैं एक बात याद रखना दिक्कतों की जनम चाहतों से होती है अमीर के घर का कवा सबकी नजर में मोर लगता है और जब गरीब का बच्चा रोता है तो सबकी नजर में चोर लगता है गरीब होना बुरी बात नहीं है उसी गरीबी में मर जाना बुरी बात होती है कीमत पानी की नहीं प्यास की होती है जिन्दिगी की रास्ते में ना रुखना है ना दोड़ना है बस चलते रहना है जब कोई जादा बोलने लेगे तो आप समझ जाना कि वो किसी ना किसी कारण से बहुत खुस है और जो चुप चाप उसकी बास हुनता है वो अंदर ही अंदर कुछ करनी की सोचगा है काम्याब होने की कोई उम्र नहीं होती है लेकिन आपको अपनी मंजिल हमेशा नजरानी चाहिए कभी कभी बेवज़े ही मुस्कुराना पड़ता है दो पल आसों को चुपाना पड़ता है जवानी की कीमत वही समझते हैं जिनें बुढ़ापे में अक्सर कमाना पड़ता है दोस्तों प्रियास मेरा अगर अच्छा लगा हो तो चलू को सब्स्वाइब करके कमेंट में में बताइए कि वीडियो आपको कैसे लगा